जय हिंद फ्रेंड्स, मैं एक्स कैडेट आलोक कुमार आपके YouTube channel NCC certificate exams ABC में वेलकम है। हाई फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे प्रीवियस ईयर के C certificate का क्वेश्चन पेपर और उसका आंसर की। तो फ्रेंड्स, आपको इससे एक आइडिया लग जाएगा कि पेपर कैसे आएगा और ये पेपर दोनों लैंग्वेज में होगा, हिंदी एंड इंग्लिश। तो फ्रेंड्स, ये दोनों के लिए अगर आप हिंदी कैडेट्स है if you are English cadets. चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। पहला देखिए फ्रेंड्स, चालीस नंबर का आया हुआ है, ठीक है, ड्रिल के ऊपर और फिल इन द ब्लैंक्स है। तो पहला देखिए इन इंग्लिश में देखिए, in Vishram position the weight of body is placed on dash feet. तो और विश्राम के हालत में शरीर का वजन किस पे रखते हैं? तो दोनों पैर पे रखते हैं, नहीं बोथ लैंग बोथ फीट पे। इसके आगे देखते हैं, drill is base of dash, drill dash की नींव है, तो ड्रिल अनुशासन की नींव है, यानी डिसिप्लिन। आगे चलते हैं, drill is of dash type, two types होते हैं, ड्रिल के दो प्रकार होते हैं। The strength of guard of honour for president is dash cadet. राष्ट्रपति के लिए गार्ड ऑफ ऑनर में कैडेटों की संख्या कितनी होती है? डैश होती है, यानी डेढ़ सौ कैडेटों की संख्या होती है, यानी one fifty. In attention position both heels are kept together in line and feet turn out equally forming an angle of dash degree. सावधान की स्थिति में दोनों एड़ियाँ मिली हुई और पैर खुले हुए होते हैं, जिनके बीच तीस डिग्री के कोण की दूरी होती है। आइए चलिए फ्रेंड्स, अगले उस पर चलते हैं, ट्रू एंड फॉल्स पे देखिए फ्रेंड्स, दस नंबर में आया हुआ देख सकते हैं हम कोने में, स्टेट ट्रू और फॉल्स, राइट ट्रू और फॉल्स, ठीक है। तो सही और गलत लिखना आपको बताना है। S D cadet can not give guard of honour to the president. S D cadet, ठीक है, मतलब कि प्राइम मिनिस्टर को गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दे सकता है, तो क्या फ्रेंड्स ये फॉल्स है। आइए चलते हैं बी देखिए, the word of command of about turn is given on left foot. पीछे मुड़ का वर्ड ऑफ कमांड बाएं पैर पे दिया जाता है, तो क्या इट्स ट्रू. इस पे देखते हैं, the angle of rotation in about turn is 90 degree. पीछे मुड़ में 90 डिग्री मुड़ा जाता है, तो क्या है फॉल्स है। When getting on practice with rifle the rifle is carried out तोल शस्त्रा। राइफल के साथ परेड राइफल तोल शस्त्रा होती है। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं इस डी का आंसर ट्रू है। और ई देखिए, right guard also watch right when दाहिने देख इज डन. दाहिने देख की कार्रवाई में दाहिना गार्ड भी दाहिने देखता है, तो क्या है फॉल्स है। यहाँ देखिए दस नंबर में, what are the aims of foot drill. Foot drill के क्या उद्देश्य हैं? तो to inculcate a sense of discipline, create self confidence, the quality of immediate and implicit obedience to order, to improve bearing, smartness, appearance and turn out. अब हिंदी में देखते हैं फुट ड्रिल के क्या उद्देश्य हैं। अनुशासन की भावना पैदा करने के लिए, आत्मविश्वास पैदा करने के लिए, आदेश का तुरंत पालन करने का काबिलियत हासिल करने के लिए, व्यक्ति के कर्तव्य, रंग, रूप, आकर्षक में सुधार करने हेतु के लिए। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन के फ्रेंड्स।
देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये दस नंबर में आएगा friends. Senior senior division unit में provide guard of honour to following. तो एस डी कैडेट में निम्नलिखित पदाधिकारियों को गार्ड ऑफ ऑनर दे सकता है, मतलब किन किन को दे सकता है? तो देखिए राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल, चीफ कमिश्नर, रक्षा मंत्री, राज्यों के मुख्यमंत्री, आर्मी, नेवी और वायु सेना के चीफ, रक्षा सचिव, जेसीओ, यूनिवर्सिटी के चांसलर और NCC डायरेक्टर। तो देखिए the president, vice president, PM governor, chief commissioner, union territory defence minister, by defence minister, chief minister, the chief of army staff, navy and air force and defence secretary, GOC in the equivalent in Navy and Air Force, Chancellor and Vice Chancellor of the University and Director General of NCC. आइए चलते देखें फ्रेंड्स थर्टी फाइव मार्क्स में वेपन ट्रेनिंग के बारे में पैंतीस नंबर में आया हुआ है। देखिए तो देखते हैं क्या है। फिल इन द ब्लैंक से रिक्त स्थान भरे। Dash rounds are filled, dash round are filled in the magazine of five point five six M M INSAS rifle. तो देखिए कितने राउंड भरे जाते हैं, तो बीस राउंड भरे जाते हैं। तो five point five six M M INSAS rifle में मैगजीन में कितने राउंड भरे जाते हैं, तो बीस राउंड भरे जाते हैं, हमेशा याद रखिएगा। The effective range of seven point six two M M L M G dash yard, यानी seven point six two M M L M G की कारगर रेंज कितनी होती है, तो पाँच सौ गज होती है फ्रेंड्स, यानी फाइव हंड्रेड यार्ड। इसके बाद आगे चलते हैं friends, the full form of M P I is dash. तो एम पी आई का फुल फॉर्म क्या है, तो मेन पॉइंट ऑफ इम्पैक्ट। उसके आगे चलते हैं, the normal rate of fire of S L R is dash round per minute. तो कितना है एस एल आर की normal rate of fire per minute कितनी है, तो फ्रेंड्स बीस राउंड है। Point two two deluxe rifle की लंबाई कितनी होती है, यानी the length of point two two deluxe rifle is dash inch कितनी होती है, तो तैंतालीस इंच होती है, फोर्टी थ्री इंच। आगे चलते हैं, आपको ट्रू फॉल्स बताना फ्रेंड। देखिए पाँच नंबर में, तो पहला देखिए फ्रेंड्स, छठा देखिए, छठे का ए देखिए, ट्रू फॉल्स बताना है। There are four principle of accurate shooting, दुरुस्त निशानेबाजी के मुख्य चार वसूल होते हैं। तो फ्रेंड्स क्या है, फॉल्स है। पॉइंट टू टू राइफल की फोर साइड पर ऑपरेटर होता है, पॉइंट टू टू राइफल की फोर साइड पर ऑपरेटर होता है, तो देखिए फॉल्स है ये भी। Twenty five rounds are filled in the magazine of seven point six two M M rifle, तो इट्स ऑल्सो फॉल्स, मतलब seven point six two M M S L R की मैगजीन में पच्चीस राउंड आते हैं, तो गलत है ये भी। In point two two rifle fired case goes into the magazine, in point two two rifle में फायर होने के बाद खाली केस मैगजीन में गिरता है, तो क्या फ्रेंड्स ट्रू है। उसके बाद देखते हैं the effective range of seven point six two M M S L R rifle is eight hundred yard, seven point six two M M S L R का कारगर रेंज आठ सौ गज होता है, तो क्या फ्रेंड्स फॉल्स है।
आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए, पाँच नंबर में आया हुआ है, what are the principle of aim. शीर्षस्थ का क्या फ़ायदा फ्रेंड्स, ठीक है। तो देखिए बाईं आंख बंद करो, ऑपरेटर के बीच टारगेट को देखो और पॉइंट ऑफ एम चुनो। फोर साइड की नोक पॉइंट ऑफ एम पर लगाओ, यकीन करो कि साइड सीधी हो, खड़ी हो, सीधी खड़ी है। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, पाँच नंबर देखिए, write qualities of good firearm, अच्छे फायर आर्म के गुण लिखो। तो देखिए फ्रेंड्स, अ, अ, english में देखिए पहले, गुड एमिंग, फायरिंग होल्डिंग और गुड ट्रिगर ऑपरेटिंग, यानी दुरुस्त शीर्षस्थ, मजबूत पकड़ और अच्छा ट्रिगर, ट्रिगर ऑपरेशन। अगले क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, दस नंबर में आया हुआ देखिए, यह है write down full form of the following, निम्नलिखित के फुल फॉर्म लिखो। तो देखिए पहला फुल फॉर्म है एम एम जी, तो क्या होता है मीडियम मशीन गन। दूसरा है M P I, main point of impact. तीसरा है INSAS, Indian national small arm system. चौथा है डी देखिए L M G, light machine gun. और पांचवा है S L R, self loading rifle. तो फ्रेंड्स I hope कि आपको कुछ समझ में आ रहा होगा। दस नंबर में फ्रेंड्स और दो दो नंबर के देखिए कितने ईजिली आया है। अब देखिए ये आपका याद आता है चार नंबर में, ठीक है, write four lines of NCC song, NCC गान की पहली चार लाइनें लिखें। तो आपको पता होगा हम सब भारतीय करके आपको लिखना होता है। आगे चलते हैं, देखिए फ्रेंड्स ये पाँच नंबर में आया हुआ है, write the aim of NCC, राष्ट्रीय कैडेट कोर के उद्देश्य लिखें। तो क्या है एम ऑफ NCC, क्या है देखिए, to develop qualities of character, courage, combative discipline, leadership, secular outlook, spirit of adventure and sportsmanship and ideals of selfless service among the youth to make them useful citizens, to create a human resources of organized training and motivated youth to do provide leadership in all walks of life including the armed forces and always available for the service of the nation. Hindi में देखिए फ्रेंड्स, राष्ट्रीय कैडेट कोर के उद्देश्य लिखिए। तो युवकों को सुयोग्य नागरिक बनने के लिए उनमें चरित्र, साहसता, मैत्री भाव, अनुशासन, नेतृत्व, धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण, साहसिक क्रियाकलाप तथा खेल भावना और निस्वार्थ सेवा के आदर्शों का विकास करना, संगठित, प्रशिक्षित और प्रेरित युवाओं को एक मानव संसाधन तैयार करना, वो जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में नेतृत्वदान प्रदान करना और ने-, देश की सेवा के लिए सदैव तत्पर तैयार रहना। नेशनल इंटीग्रेशन से देखिए फ्रेंड्स, पैंतीस नंबर में आया क्वेश्चन नेशनल इंटीग्रेशन से। तो नेशनल इंटीग्रेशन क्या है, write name of India's five hill station, Bharat के पांच पहाड़ी स्टेशनों के नाम लिखिए। तो पहला देखिए श्रीनगर हो गया, ऊटी हो गया, कुल्लू मनाली हो गया, दार्जिलिंग हो गया, शिमला हो गया, नैनीताल हो गया।
उसके बाद देखते हैं write down the capital of following states. आपको इन सबके कैपिटल बताने फ्रेंड्स, ठीक है, इनके कैपिटल कहाँ कहाँ है। तो पहला देखिए झारखंड, तो झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। दूसरा क्या है? जम्मू एंड कश्मीर, उसका कैपिटल क्या है? श्रीनगर। तीसरा है हरियाणा, हरियाणा का कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। चौथा है बिहार, बिहार का कैपिटल क्या है? पटना। उसके बाद पांचवा है अंडमान निकोबार, इसका क्या है? पोर्ट ब्लेयर। आइए चलते हैं अगला क्वेश्चन देखिए friend, write down the names of India's five main festival. Bharat के प्रमु-, पाँच प्रमुख त्योहारों के नाम लिखने हैं। तो होली, दिवाली, क्रिसमस, रक्षाबंधन, दशहरा और मुहर्रम। तो आगे चलते हैं। Write down the names of language use the following state. निम्नलिखित राज्यों की भाषा लिखो। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको बताना है what, what are the language of in their states. Kerala में कौन सी लैंग्वेज बोली जाती है? तो मलयालम बोली जाती है। असम में असामी बोली जाती है। पश्चिम बंगाल में बंगला बोली जाती है। तमिलनाडु में तमिल बोली जाती है और आंध्र प्रदेश में तेलुगु बोली जाती है। तो आगे चलते हैं फ्रेंड्स, देखिए पाँच नंबर में write down five main hindrance of the way of national integration. Write down five main hindrance of in the way of national integration. Bharat में राष्ट्रीय एकता को विघटित करने वाले तत्व लिखे हैं। तो कौन कौन से हैं? अ, वह है जातिवाद, रंगभेद, भाषावाद, राजनीतिक और धर्म मतभेद, धार्मिक मतभेद। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, write down names of five major rivers of India. Bharat के पाँच प्रमुख नदियों के नाम लिखिए। गंगा, यमुना, सरस्वती, गोमती, ब्रह्मपुत्रा और सतलुज। आगे देखिए friends, write down the aim of national integration camps. राष्ट्रीय एकता कैंपों के उद्देश्य लिखिए। तो to create awareness of diverse cultural heritage in our country, to foster national integration despite cultural, religious and geographical, to learn to live and cooperate and work and harmony with cadets और other states, to help personality developed and teach finer qualities of life. English Hindi में देखिए फ्रेंड्स, राष्ट्रीय एकता कैंप का उद्देश्य देश में भिन्न भिन्न सांस्कृतिक धरोहर से जानकारी, सांस्कृतिक, धार्मिक और भौगोलिक रुकावटों के बावजूद राष्ट्रीय एकता की भावना का जागना, दूसरे राज्यों के कैडेट के साथ सामंजस्य स्थापित रहने और आपसी सहयोग और भाईचारे की भावना पैदा करना, व्यक्तित्व के विकास और जीने के अच्छे गुण को बढ़ाना। आज देखिए फ्रेंड्स लीडरशिप में देखिए, लीडरशिप देखिए फ्रेंड्स आपका ये थर्टी फाइव मार्क्स का आया हुआ है।
लीडरशिप में देखिए, what do you understand by leadership, write five qualities of good leader. देखिए फ्रेंड दस नंबर में आया हुआ है। तो लीडरशिप से आप क्या समझते हैं, अच्छे लीडर की पांच विशेषताएं लिखें। तो पहले हिंदी में देखिए, नेतृत्व कम, नेतृत्व कमांडर की वह क्षमता होती है जिसके द्वारा वह किसी सैनिक टुकड़ी का उद्देश्य को प्राप्त करने हेतु हर प्रकार की परिस्थितियों को नेतृत्व करता है। और अब इसकी पांच विशेषताएं देखिए, आचरण अच्छा होना चाहिए, साहसी होना चाहिए, सहनशीलता होना चाहिए, न्याय करने वाला होना चाहिए और टीम भावना का विकास करने वाला होना चाहिए। इंग्लिश में देखिए, bearing courage, endurance, justice and team spirit. आइए चलते हैं फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए दस मार्क्स में आया हुआ है, write the principle of effective leadership, प्रभावी नेता के सिद्धांत लिखो। तो अपने कार्य को अच्छी तरह से जानना और समक्ष होना, अपनी कमियों और ज्ञान और उसमें सुधार, आदर्श प्रस्तुत करना, सही और सामाजिक निर्माण, अच्छे न्याय की भावना, अधीनस्थों में टीम भावना का विकास। देखिए फ्रेंड्स आगे देखिए, write down the aim of man management in NCC. NCC में मानव प्रबंधन के क्या उद्देश्य हैं? तो देखिए, the aim of man management in the NCC is to make all personnel mentally and physically fit for imparting better training and administration to cadets for full fulfilment of NCC objective. मानव संसाधन का उद्देश्य NCC के लक्ष्यों को पूरा करने के लिए व्यक्तियों का मानसिक व शारीरिक तौर पर तंदुरुस्त बनाना ताकि कैंप Cadets को प्रशिक्षण और प्रबंध की कला में माहिर बना सके। आइए देखिए फ्रेंड दस नंबर में देखिए, दस नंबर क्वेश्चन आया हुआ है, how citizenship can be acquired, नागरिकता कैसे प्राप्त की जा सकती है? तो देखिए बाई बर्थ यानी जन्म से, बाई डिसेंट यानी उत्तराधिकारी के रूप में, बाई रजिस्ट्रेशन यानी रजिस्ट्रेशन से, बाई नेशनलिज्म यानी देश के कुछ शर्तों को पूरा करके। आइए चलते फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए दस, ये write down types of disaster, आपदा के प्रकार लिखो। देखिए दो प्रकार की आपदा होती है, एक प्राकृतिक आपदा और एक मानव निर्मित आपदा, यानी नेचुरल डिजास्टर और मैन मेड डिजास्टर। तो नेचुरल डिजास्टर में कौन कौन से आते हैं? Flood, earthquake, fire, accident and cyclone ETC. Man made disaster में accident like train, road and aircraft accident, war and industrial disaster. अब देखिए हिंदी में देखिए, प्राकृतिक आपदा और मानव निर्मित आपदा। प्राकृतिक आपदा में बाढ़, भूकंप, महामारी, तूफान आदि। मानव निर्मित आपदा में दुर्घटना जैसे रेलगाड़ी, रोड व हवाई जहाज, यू औद्योगिक आपदा। आगे देखिए फ्रेंड्स चौबीसवां क्वेश्चन देखिए, दस नंबर में है ये।
Write down the service of provided by NCC cadet during disaster management. आपदा प्रबंधन में NCC द्वारा दी जाने वाली पांच सेवाओं के नाम लिखिए। ट्रैफिक कंट्रोल यानी यातायात नियंत्रण, first aid and blood donation प्राथमिक उपचार और रक्तदान, distribution of food and ration खाना वितरण, रिमूविंग द डेब्रिस यानी मलबा हटाना, assistance of the fire fighting आग बुझाने में मदद करना, guarding virtual installation guard duty देना। पच्चीसवां देखिए फ्रेंड्स, पाँच नंबर में, what help can be given by NCC cadet during floods. NCC cadet होने के नाते आप बाढ़ में क्या मदद करोगे? तो to evaluate the affect person as the safe place, first aid, distribution of food and medicine, blood donation, setting of camp, evaluation of custody and nearest hospital, distribution of boat, life jacket and other squat, help civil administration. Hindi में देखिए, बाढ़ पीड़ितों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाना, प्राथमिक उपचार देना, खाना और दवाई आदि उपलब्ध कराना, रक्तदान, रहन सहन की व्यवस्था कराना, पीड़ितों को अस्पताल में पहुंचाना, बोट, लाइफ जैकेट और अन्य सामग्री बांटना, सिविल प्रशासन की मदद करना। आइए चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए सोशल सर्विस से पैंतीस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। What is necessary of social service, समाज सेवा की क्या आवश्यकता और क्यों पड़ती है? तो english में देखिए पहले, what is the necessary of social service? To enhance fraternity among people, to remove difference of caste, creed and religious and cultural, harmony in language, respect all religion. अब हिंदी में देखिए, समाज सेवा की आवश्यकता क्यों पड़ती है? समाज की लोगों को, समाज के लोगों को एक साथ लेकर, समाज के लोगों को एक साथ लेकर चलने के लिए, भेदभाव की भावना को मिटाने के लिए, भाषाओं का मेल और सभी धर्मों को इज्जत को बनाए रखने के लिए। आगे देखिए फ्रेंड्स, ये दस नंबर में आया हुआ है, give name, give names of social service where NCC cadet can participate. NCC cadet किन किन सामाजिक क्रियाकलापों में भाग ले सकता है? तो पहले english वाले देखिए, ब्लड डोनेशन यानी रक्तदान, एंटी डोरी मूवमेंट यानी दहेज निवारक अभियान, अवेयरनेस अगेंस्ट डिसीज बीमारियों के प्रति जागरूकता करने के लिए, श्रमदान यानी श्रमदान के लिए, ट्रैफिक कंट्रोल यानी ट्रैफिक कंट्रोल में, हेल्प ड्यूरिंग डिजास्टर मैनेजमेंट प्राकृतिक आपदा में राहत, अवेयरनेस इन सोसाइटी समाज के में जागरूकता पैदा करने हेतु। उसके बाद आई कैंप यानी आई कैंप लगाकर, cleanness of road and street सड़क और गलियों को साफ सफाई करके, अडल्ट एजुकेशन यानी प्रौढ़ शिक्षा में। आगे देखते हैं फ्रेंड्स दस मार्क्स में, Give the benefit of social service to cadet. तो पहले english में देखिए, development of feelings, obligation, sacrifice and generosity, merry and sympathetic approach. B देखिए, to develop the feelings of the brotherhood among cadets, to develop the qualities of leadership, morality will be increased and cadet will move forward toward humanity instead of selfness. अब hindi में देखिए फ्रेंड्स, सामाजिक सेवा से अब क्या लाभ है? तो कैडेट के हृदय में परोपकार की, त्याग की, उदारता और दया आदि भावनाओं का प्रभाव होना, कैडेट में भ्रातृत्व भाव की भावना की जागृति होना, कैडेट में नेतृत्व के गुण का विकास होंगे, कैडेट का नेतृत्व स्तर बढ़ेगा और स्वास्थ्य की भावनाओं से ऊपर उठकर मनुष्य की ओर अग्रसर होगा। आगे चलिए फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन के देखिए, write any ten national problem. कोई दस राष्ट्रीय समस्याओं के नाम लिखिए। तो पहला देखिए, बेरोजगारी की समस्या यानी अनएम्प्लॉयमेंट, बढ़ती हुई जनसंख्या पॉपुलेशन ग्रोथ, बाल विवाह चाइल्ड मैरिज, आतंकवाद टेररिज्म, गरीबी पॉवर्टी, प्रदूषण की समस्या पॉल्यूशन, दहेज प्रथा डॉरी, महँगाई ड्रीमेंस, जात पात का भेदभाव कास्टिज्म, भ्रष्टाचार करप्शन। आगे देखिए friends, health and hygiene. What are the method of what are the method of water purification. जल को स्वच्छीकरण के कौन कौन सी विधियाँ हैं? तो उबाल कर बाय बॉइलिंग, छान कर बाय क्लिरिफिकेशन, फिल्टर करके बाय फिल्टरिंग और chlorine gas bleaching powder by using chlorine gas and bleaching powder and वो फिटकरी डालकर एलम ई टी सी। आगे चलते फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर। What arrangement you will make for cleanliness in camp. Camp में सफाई हेतु क्या बंदोबस्त करोगे? तो यूज रेस्पेक्ट डस्टबिन, इन कचरे को डस्टबिन में डालना, बचा हुआ खाना निश्चित जगह पर डालना, dispose of water food waste food, अपने कुक हाउस और कमरे की साफ सफाई करके, cleanliness of cook house and living area, camp इलाके की साफ सफाई करके, general cleanliness of camp area, DTL को साफ रखना तथा डीटीएल के छिड़काव करना, cleanliness of DTL and use of the DTL and hygiene cleanliness, पीने के पानी को साफ और स्वच्छ रखना और ढक कर रखना, प्यूरिफिकेशन ऑफ ड्रिंकिंग वाटर, खाने पीने के बर्तनों को साफ साफ और ढक कर रखना, cleanliness of cooking and eating utensils. आगे चलते हैं फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन देखिए, what are the important things to keep yourself healthy. तो मनुष्य को स्वस्थ रहने के लिए कौन किन किन बातों का विशेष ध्यान देना चाहिए? तो I am going to tell you in both language, Hindi as well as well as English also. तो संतुलित आहार का सेवन करना, बैलेंस डाइट, उसके बाद सुबह जल्दी उठना, getting up early in the morning, रात को जल्दी सोना, प्रॉपर स्लीप ड्यूरिंग नाइट, नाखून को समय पर काटना और साफ सफाई रखना, कटिंग ऑफ नेल्स, साफ कपड़े पहनना, वॉशिंग क्लीनिंग ऑफ क्लोथ्स, व्यायाम करना, फिजिकल एक्सरसाइज, हर रोज़ स्नान करना, डेली बाथिंग, शरीर की साफ सफाई और विशेष ध्यान देना, care and cleanliness of body parts. आगे चलते हैं, मैच द फॉलोइंग देखिए फ्रेंड्स, जोड़े मिलाओ। देखिए आपको बताना है मधुमक्खी यानी फाइल्स से कौन सी बीमारी होती है। देखिए फ्रेंड्स एक आंसर है फोर्थ, यानी डायरिया होता है, दस्त होता है। उसके बाद बी देखिए डॉग यानी कुत्ता, इससे क्या होता है, रेबीज होता है, आपको पता होगा। उसके बाद मॉस्किटो को काटने से क्या होता है, तो फ्रेंड सी का ए है, देखिए मलेरिया होता है। उसके बाद डी रैट चूहा काटने से क्या होता है, तो उसका फ्रेंड्स सेकंड है यानी प्लेग होता है। ई का देखिए सैंड फ्लाई यानी सैंड मधुमक्खी से काटने से क्या होता है, तो पांचवा देखिए काला अजहर होता है यानी काला बुखार होता है। एडवेंचर एक्टिविटीज़ में देखिए फ्रेंड्स आठ नंबर में इधर पूछा हुआ है, तो write five names of adventure training, पांच साहसिक प्रशिक्षणों के नाम लिखिए, parasailing, trekking, mountaineering, boating and cycling, motorcycling extendance. आगे चलते फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स चार नंबर में आया हुआ था ये, write down the purpose of adventure training, साहसिक प्रशिक्षण के उद्देश्य लिखिए। तो to develop the spirit of adventure, including the self reliance, confidence, discipline and leadership qualities, spread achievement of NCC and its importance to remove area, promote cooperations and team spirits, visit historical place. Hindi में देखिए फ्रेंड्स, अब अब साहसिक प्रशिक्षण के उद्देश्य देखिए, अपने अंदर साहस की भावना लेना, अपने अंदर जोश, आत्म आत्मविश्वास, अनुशासन और लीडरशिप की भावना का विकास, NCC की उपलब्धि और उसके फायदे को दूर दराज तक फैलाना, टीम वर्क में कार्य करने की भावना, ऐतिहासिक स्थलों का भ्रमण करना। आगे देखिए, what factor lead to deforestation, वनों को लगातार घटने के क्या कारण हैं? तो देखिए इंग्लिश वाले देखिए पहले, demand of firewood and budding material, building material, old method of cultivations, growth industries and mining, population explosions, paper and news printing. वनों के लगातार घटने के क्या कारण है फ्रेंड? देखिए आग जलने मकानों का इस्तेमाल की मांग, खेती बाड़ी के पुराने तरीके, फैक्ट्री में बढ़ोतरी और उनकी बढ़ती मांग, जनसंख्या वृद्धि और जमीन की अत्यधिक मांग, कागज अखबार की बढ़ती मांग।
आगे चलते फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए इंग्लिश में पहले, what is population gives its kinds, sorry what is pollution gives its kinds. तो प्रदूषण क्या है, इसके कितने प्रकार के नाम होते हैं के। मनुष्य के द्वारा अपने चारों तरफ के वातावरण को दूषित करना है तथा इस दूषित वातावरण को ही प्रदूषण कहते हैं। तो देखिए देखिए there are three kinds of pollution, ध्वनि प्रदूषण, जल प्रदूषण और वायु प्रदूषण, sound pollution, water pollution and air pollution. आगे चलते हैं। तो write down the full form of following, आपको बताना है, फुल फॉर्म बताना है, निम्नलिखित पूर्ण शब्दार्थ बताइए। तो आरवीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, re amount of voluntary corps. AMC का फुल फॉर्म क्या होता है, आर्मी मेडिकल क्रॉप्स। उसके बाद एएससी का क्या फुल फॉर्म होता है, आर्मी सर्विस क्रॉप्स। NCC का नेशनल कैडेट क्रॉप्स और एओसी का आर्मी ऑर्डिनेंस क्रॉप्स। आइए चलिए फ्रेंड्स सिक्सटीन देखिए, write down name of any five gallantry award in arm forces. Arm forces के पांच साहसिक पदों के नाम लिखिए। तो पीवीसी, एमवीसी, वीआरसी, एसी और केसी और एससी। उसके बाद आगे देखिए, write down names of any two arm and one service of Indian army. भारतीय सेना के दो आर्म और एक सर्विस का नाम लिखिए। देखिए इन्फेंट्री हो गया, mechanised infantry, artillery, arm corps, engineering and signal and ASC. आपको आगे देखिए फ्रेंड्स मैप से तीस नंबर क्वेश्चन आते हैं। देखिए आपको ऐसे कुछ आ जाएगा बनाने के लिए। मेक कन्वेंशनल साइन, रोडी चिन्ह बनाओ। तो देखिए आपको हॉस्पिटल का चिन्ह बनाना है, किला बनाना है, उसके बाद पुल बनाना है, फुट पथ बनाने, पगड़ी बनानी है, ड्राई वेल यानी सूखा कुआँ बनाना है आपको। सत्रह देखिए friends, write the types of north. उत्तर कितने प्रकार के होते हैं? तो there are three types of north, true north, grid north and magnetic north, यानी वास्तविक उत्तर, मानचित्र उत्तर और चुंबकीय उत्तर। उसके बाद आगे चलते हैं फ्रेंड्स, देखिए write five names of compass prismatic. Prismatic compass के पांच हिस्से या पुर्जों के नाम लिखिए। तो देखिए prism case, thumb ring, ring notch, arrow hand, hinge, arrow lines, tongue notch, lead, glass protector और विंडो। डिफाइन कंटूर, देखिए फ्रेंड्स चार नंबर में आया हुआ डिफाइन कंटूर। कंटूर किसे कहते हैं? A line drawn on the map joining all points of equal height above sea level. समुद्र तल से समान ऊंचाई वाली ग्रिड रेखाओं को मिलाने वाली रेखा को कंटूर कहते हैं।
अब देखिए फ्रेंड्स एफ सी और बी सी देखिए, फील्ड क्राफ्ट और battle craft. Field craft friends जो, अ, फील्ड में, अ, की जाती है, ठीक है, जैसे कि ड्रिल करना, ठीक है। और बैटल क्राफ्ट फ्रेंड्स, ठीक है, जैसे कि युद्ध के दौरान सही रणनीति बनाकर दुश्मनों को ख़त्म करना, बैटल क्राफ्ट कहा जाता है, यानी ये युद्ध के दौरान की जाती है। अब देखिए, अ, what are the factors makes objective objects visual, write any five, यानी हमें चीज़ें क्यों दिखाई देती है, कोई पांच लिखो। Shape, shadow, smoothened surface, spacing, sign and movement. आकार, छाया, निर्मित चिन्ह, सतह, फासला, चमक और हरकत के कारण हमें चीज़ें दिखाई देती हैं। आगे चलते फ्रेंड्स, अठारहवां देखिए, how many types of section formations. Section formation कितने प्रकार की होती हैं? तो सेक्शन फॉर्मेशन छह प्रकार की होती है। Single file, single file formation, file formation, diamond formation, arrow head formation, spear head formation, extended formations. आगे चलिए देखिए friends, write method of judging distance, फासला अनुमान लगाने कौन कौन से तरीके हैं? तो इकाई का, दिखाई का, आवाज़ का, बेयरिंग का और सेक्शन औसत का, यानी unit method, appearance method, sound method, bearing method and section average. इसके आगे देखिए, write down types of ground, जमीन का प्रकार लिखो। तो देखिए चार प्रकार की जमीन होती है, broken ground, flat and open ground, height ground and dead ground. टूटी फूटी जमीन, समतल और खुली जमीन, ऊंची जमीन और दबी जमीन। आगे चलते हैं फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए, write down names of material use for cleaning seven point six two M M S L R. तो पुल थ्रू, चिंदी, rod, oil bottle, combination tool, screw driver, gas regulating key और chamber and cylinder cleaning brush. आइए देखिए फिल इन द ब्लैंक्स बताना friends. Effective range of point two two rifle is dash yard कितनी होती है? तो पच्चीस गज होती है। Calibre of S L R is dash कितनी होती है? तो seven point six two M M होती है, एस एल आर का कैलिबर होता है। The full form of S L R is self loading rifle, आपको पता ही होगा। The length of point two two rifle is कितना होता है? तो तैंतालीस इंच होता है। The weight of empty seven point two seven point six sorry the weight of empty यानी खाली seven point six two M M S L R का वजन कितना होता है, वेट कितना होता है? तो कितना होता है? Four, four point one K G होता है। आगे चलते फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए What safety precautions should be taken before handling using a weapon? किसी हथियार को इस्तेमाल करने से पहले क्या सुरक्षा लेंगे? तो ensure that chamber is empty, यकीन करो कि चैम्बर खाली है। मैगजीन इज एम्प्टी, मैगजीन खाली है। Safety catch is on S, safety catch S पर है, मतलब एस पर है। Weapon is, weapon in serviceable and condition, हथियार सर्विस कंडीशन में है। Never point to weapon at the any person, किसी व्यक्ति की तरफ बैरल नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं फ्रेंड्स अगले क्वेश्चंस की ओर। How many commands Indian army is divided, also write place. ठीक है, भारतीय सेना के इलाकों के हिसाब से कुल कितने कमांड में बांटा गया, उनके प्लेसों के नाम भी बताना है। देखिए there are seven commands, Indian army divided in seven commands. First command देखिए, नॉर्थ कमांड कहाँ है? North command, eastern command, south command, western command, central command, training command and south west command. पहला देखिए नॉर्थ कमांड कहाँ है? उधमपुर। ईस्टर्न कमांड कहाँ है? कैलकाटा। साउथर्न कमांड कहाँ है? पुणे। वेस्टर्न कमांड कहाँ है? चंडी मंदिर। सेंट्रल कमांड कहाँ है? लखनऊ। फ्रेंड्स ये जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा ही पूछता है कि आर्मी का सेंट्रल कमांड कहाँ है, तो लखनऊ है। और ट्रेनिंग कमांड पूछता है तो ट्रेनिंग कमांड कहाँ है? Shimla. South west command Jaipur. तो आर्मी को सात हिस्सों में बांटा गया है। आगे चलते फ्रेंड्स, फिल इन द ब्लैंक्स देखिए। The supreme command of air force, sorry A F is vested is dash, कौन होता है? तो प्रेसिडेंट होता है, president of India. The army headquarter is located in Delhi पे है। उसके बाद major Vikram Batra is dash Chakra winner, कौन सा पीवीसी चक्र मिला था? The NCC has dash division और विंग्स, तो कितने हैं? तीन विंग है NCC में, इंडियन आर्मी और air force, sorry Indian navy और air force. I M A is located it, कहाँ पे I M A कहाँ है? तो देहरादून में है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा, आपको एक आइडिया लग गया होगा कि आपका C certificate का पेपर कैसे आने वाले हैं और किस तरह के क्वेश्चन आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ अगर आप भी एक NCC कैडेट है और मैं भी एक NCC कैडेट हूँ तो please don't forget like share and subscribe my YouTube channel friends, इतना तो बनता है। जय हिंद, जय भारत।